Good morning and welcome to the Tar Education friends. Tar Education के Daily Current Affairs क्लास में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 28 अगस्त 2021। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के वेबसाइट और इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। प्रश्न Hindi English दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, अन्य दोस्तों के साथ इस क्लास को शेयर करें ताकि आपके इस प्रयास से tar education का सहयोग हो जाए। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें, और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, which state has become the second state in India to implement the new education policy 2020? नई शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला कौन भारत का दूसरा राज्य बन गया है? सही जवाब है मध्य प्रदेश। नई शिक्षा नीति जो है, शिक्षा नीति 1986 के जगह पर लाया गया है और नई शिक्षा नीति 2020 को सबसे पहला राज्य बना था कर्नाटक अपनाने वाला, इसको लागू करने वाला। अब दूसरा राज्य बन गया है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के बारे में देखिए, मध्य प्रदेश का राजधानी भोपाल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर मंगू भाई छगन भाई पटेल। बाकी सब ऑप्शन देखिए, उत्तर प्रदेश की न्यूज में है। अच्छा, मध्य प्रदेश से एक और रैंकिंग से संबंधित बात है, प्रश्न है, एनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स हाल ही में जारी किया गया था, उसमें मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है, ये भी याद रखेंगे। अब चलिए उत्तर प्रदेश क्यों न्यूज में है, तो हाल ही में जारी इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2020 में सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है उत्तर प्रदेश को। और केंद्र शासित पर इस सूची में इसको टेक्स्ट फॉर्म में देखिए, क्योंकि केवल बोलते बोलते क्लियर हो सकता है ना हो आपको। इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य का पुरस्कार उत्तर प्रदेश को मिला है। इसमें मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर, तमिलनाडु तीसरे स्थान पर। और इसी स्मा-, इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में केंद्र शासित राज्य की सूची देखा जाए तो उसमें चंडीगढ़ पहले स्थान पर है। यही बताना था आपको। चलिए गुजरात की न्यूज में है, तो वित्त वर्ष 2020-21 में सबसे ज़्यादा एफडीआई अर्थात फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, Hindi में बोले तो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? सबसे ज़्यादा पाने वाला तो ये बना है गुजरात। इस रैंकिंग में गुजरात सबसे ऊपर है। चलिए और कुछ इसमें डाटा अगर देखना चाहें तो है मेरे पास। एफडीआई अर्थात फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मैंने बताया ही। गुजरात द्वारा 20-21 वित्त वर्ष में तीस दशमलव दो तीन बिलियन डॉलर का एफडीआई प्राप्त हुआ है, जो कि भारत के कुल एफडीआई का 37% है। तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है गुजरात राज्य का। केरल क्यों न्यूज में है? तो हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी किया गया था एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21, अर्थात इसको भी देखिए आप, एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 इस सूची में कौन पहला स्थान पर है? तो केरल। एसडीजी का मतलब क्या होता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। और यह सूचकांक, सूचकांक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय मापदंडों की प्रगति का मूल्यांकन के आधार पर जारी किया जाता है। और इसमें इस सूची में सबसे नीचे बिहार है और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में चंडीगढ़ पहले और दिल्ली दूसरे स्थान पर है। तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए, तो ये रहा पहले प्रश्न से इतने सारे फैक्ट्स, ऑप्शंस, ऑप्शन के अंदर में भी उतने फैक्ट्स। तो उम्मीद करता हूँ इस तरह से क्लास आपको पसंद आई होंगी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला है, हाल ही में आर्मी 2021 इंडिया पेवेलियन का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका सही जवाब है मॉस्को। मॉस्को में हुआ है ये। रूस के मॉस्को में international military technical forum army 2021 में इंडिया पेवेलियन का उद्घाटन भारत और रूस द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। और यह क्या है? तो यह आयुध तथा सैन्य उपकरणों की दुनिया में अग्रणी प्रदर्शनी है, जिसका आयोजन इसी माह के 22 से 28 अगस्त 2021 तक मॉस्को में किया जा रहा है। रसिया से ये संबंधित बात है, रूस से, उसके बारे में देख लेते हैं। रूस का राजधानी वही मॉस्को है। राजधानी इसका मुद्रा रशियन रूबल, प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तीन और प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन है। चलिए बाकी ऑप्शन इसमें देखिए, कोलकाता ये क्यों न्यूज में है? तो डूरंड कप 2021 का आयोजन कहाँ कर किया जाना है? तो ये अपने देश में कोलकाता में किया जाना है डूरंड कप 2021 का आयोजन। डूरंड कप क्या है? तो फुटबॉल टूर्नामेंट है, उसी से संबंधित है। ये सभी प्रश्न पूछ लिया जाता है क्योंकि केवल डूरंड कप कहने से कुछ क्लियर हो नहीं रहा है। तो ये किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से। और यह जो डूरंड कप 2021 हो रहा है कोलकाता में, यह 130वां संस्करण है। इसका आयोजन इसका 5 सितंबर से 3 अक्टूबर तक इसी वर्ष किया जाएगा।
और पहली बार डूरंड कप 1888 में हिमाचल प्रदेश में खेला गया था। और डूरंड कप से संबंधित एक और बात है कि यह एशिया का सबसे पुराना और दुनिया का तीसरा सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है। डूरंड कप 2021 कोलकाता में, ठीक है। पेरिस क्यों न्यूज में है? तो अभी जो टोक्यो ओलंपिक 2020 खत्म हुआ है इस वर्ष 2021 में जापान के टोक्यो में, वहीं पे अब टोक्यो उसके बाद ओलंपिक 2024 का आयोजन स्थल का घोषणा किया गया है। तो वही है कि टोक्यो सॉरी ओलंपिक 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो फ्रांस के पेरिस में। तो ये ध्यान रखेंगे, ये जरूर आगे एग्जाम्स में बिल्कुल पूछा जाएगा। रोम, ये जी ट्वेंटी के संस्कृति मंत्रियों की पहली बैठक कहाँ संपन्न हुई है? तो ये हुआ है इटली की राजधानी रोम में। तो ये सब फैक्ट्स याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक अर्थात एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अजय कुमार। अजय कुमार को कार्यकारी निदेशक आरबीआई का बनाया गया है। चलिए तो और आरबीआई की बात है तो आरबीआई से संबंधित देख लेते हैं। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई, स्थापना 1 अप्रैल 1935, इसका राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, और ये सबसे पहला ऐसा बैंक है भारत का जिसका राष्ट्रीयकरण नेशनलाइजेशन किया गया। सबसे इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में 14 बैंकों का एक साथ राष्ट्रीयकरण किया गया था। पुनः 1980 में 6 अन्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अभी वर्तमान में गवर्नर कौन है आरबीआई के? तो शक्तिकांत दास, और ये 25वें क्रम के गवर्नर हैं। डिप्यूटी गवर्नर आरबीआई में 4 होते हैं, Mahesh Kumar Jain, Michael Debabrata Patra, M Rajeshwar Rao, T Ravishankar, ये सभी डिप्यूटी गवर्नर हैं। चलिए बाकी ऑप्शंस देखते हैं। थॉमस डेनरबी, ये कौन है? तो ये भारतीय महिला फुटबॉल टीम के हाल ही में कोच बनाए गए हैं थॉमस डेनरबी। अभी अब 2022 में एएफसी महिला एशिया कप होने वाला है 2022 में, तो उसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय महिला फुटबॉल टीम का कोच थॉमस डेनरबी को बनाया गया है। एएफसी का मतलब क्या होता है? Asian football confederation. चलिए अजय कुमार भल्ला, ये है अजय कुमार, ये है अजय कुमार भल्ला। इनको अभी हाल ही में गृह सचिव के रूप में एक वर्ष के लिए कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो केंद्रीय गृह सचिव कौन है? अजय कुमार भल्ला, जिनका कार्यकाल एक वर्ष के लिए पुनः बढ़ा दिया गया है। तो ये भी ध्यान रखेंगे। अगर आप लोग बुरा ना माने तो सचिव हैं ये, तो सचिव से संबंधित हम लोग कुछ महत्वपूर्ण देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैं लाया हूँ अजय कुमार भल्ला गृह सचिव हैं, इनका कार्यकाल दूसरी बार बढ़ा दिया गया। तो ये हो गया। कुछ अन्य महत्वपूर्ण सचिव के बारे में जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो देख लीजिए। अभी कैबिनेट सचिव कौन है? राजीव गौबा, इनका भी कार्यकाल बढ़ाया गया है। रक्षा सचिव कौन है? अजय कुमार। ये रक्षा सचिव दूसरे अजय कुमार हैं और वहाँ आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वो भी एक दूसरे अजय कुमार हैं, उनको बनाया गया है। विदेश सचिव कौन है? हर्षवर्धन श्रृंगला।
वित्त सचिव कौन है? टी वी सोमनाथ। गृह सचिव अजय कुमार भल्ला, उनकी बात तो हो ही गई। तो ये कुछ महत्वपूर्ण सचिवों का सूची है जो आपके एग्जाम्स में इसी में से आते हैं, तो ये सब ध्यान रखेंगे। चलिए, रेखा शर्मा क्यों न्यूज में है? तो इनको भी कहीं ना कहीं कुछ नियुक्त किया गया होगा। तो राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। पुनः इनका भी कार्यकाल बढ़ाकर ही अगले तीन वर्ष के लिए रेखा शर्मा को राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, तो ये ध्यान रखेंगे। अभी और ये राष्ट्रीय महिला आयोग ये काम करता है महिला बाल, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। अभी कौन है महिला एवं बाल विकास मंत्री? स्मृति जुबिन ईरानी हैं। चलिए हम लोग अब यहाँ से one liner with extra facts statics में हम लोग बाकी प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट, देश में पहली महिला उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए नीति आयोग और सिस्को ने कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ये है W E P next N X T. NITI Aayog और सिस्को, सिस्को जो है एक अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। तो ये नीति आयोग ये दोनों मिलकर इन्हीं के प्रयास, दोनों के संयुक्त प्रयास से महिला के बीच, महिलाओं के बीच संसाधनों, समर्थन और सीखने हेतु एकीकृत पोर्टल प्रदान करने के लिए, अर्थात महिला उद्यमिता को बढ़ाने के लिए ये W E P next platform launch किया गया है। नीति आयोग के बारे में देखिए, फुल फॉर्म है the national institution for transforming India. इसको योजना आयोग के स्थान पर लाया गया है और 1 जनवरी 2015 में लाया गया। इसके चेयरमैन अध्यक्ष होते हैं वर्तमान प्रधानमंत्री जो कि अभी श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, और इसके वाइस चेयरमैन राजीव कुमार हैं और सीईओ अमिताभ कांत हैं। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने चेक गणराज्य टेबल टेनिस फेडरेशन टूर्नामेंट जीता है? तो जी साथियान, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं ये टेबल टेनिस के भारत से। हम्म। तो international table tennis federation tournament का आयोजन चेक गणराज्य के ओलोमौक में आयोजित किया गया था। उसी में ये, ये टूर्नामेंट इन्होंने जीता है जी साथियान। आईटीटीएफ ये जो है टेबल टेनिस फेडरेशन, इसी का शॉर्ट है ITTF, international table tennis federation. इसका स्थापना 1926 में, हेडक्वार्टर लॉजन जो कि स्विट्जरलैंड में है, और प्रेसिडेंट है इसके थॉमस वीकर्ट। नेक्स्ट, हाल ही में आरबीआई द्वारा रिकॉर्ड्स रिफॉर्म्स इंडेक्स अवार्ड 2021 में, जिसे ईज 3.0 कहते हैं, में किस बैंक को समग्र विजेता के रूप में अर्थात ओवरऑल अवार्ड दिया गया है, ओवरऑल विनर बना है? तो ये है एसबीआई। आरबीआई द्वारा रिफॉर्म्स इंडेक्स अवार्ड 2021, जिसे ईज 3.0 भी कहेंगे, में अन्य पुरस्कार कुछ मिले हैं, वो देखिए। महत्वाकांक्षी भारत के लिए स्मार्ट ऋण, इस मामले में बैंक ऑफ बड़ौदा को पुरस्कार मिला है। डिजिटल आधारित बैंकिंग समाधान, इस मामले में भी एसबीआई को ही मिला है। आरबीआई के बारे में हम लोग ऊपर देख चुके हैं पूरा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
सॉरी, नीति आयोग द्वारा जारी N E R district S D G index में कौन शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये पूर्वी सिक्किम। नीति आयोग द्वारा जारी उत्तर पूर्वी क्षेत्र के जिलों का सतत विकास लक्ष्य रिपोर्ट में पूर्वी सिक्किम पहला स्थान हासिल किया है। और उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्रालय एक है भारत में स्पेशल इन लोगों के लिए, इन राज्यों के लिए बना है। तो कौन है उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्री? श्री जी किशन रेड्डी हैं। नीति आयोग के बारे में भी हम लोग ऊपर देख चुके हैं। ये एन ई आर अर्थात north eastern region district S D G अर्थात सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ये सब इसका फुल फॉर्म है। ये सूची का डायरेक्ट नाम आप लोग इसी तरह से आपको एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ध्यान देंगे। तो इसमें, इसमें टॉप किया है पूर्वी सिक्किम। नेक्स्ट आठवां प्रश्न है, हाल ही में पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक के एमडी एंड सीईओ का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, उनका नाम क्या है? तो एस एस मल्लिकार्जुन राव पहले से थे, इनका कार्यकाल फिर से बढ़ा दिया गया है, जो अब जनवरी 2022 तक इस पद पर बने रहेंगे। पीएनबी की बात है तो Punjab national bank headquarter new Delhi, MD and CEO यही हैं मल्लिकार्जुन राव एस एस। पीएनबी का टैगलाइन है the name you can bank upon. ये सभी फैक्ट्स याद रखेंगे। नेक्स्ट, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक का निधन हो गया है, क्या नाम है उनका? तो V V Nimbkar, V V Nimbkar. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किस बैंक ने टोल राशि की स्वचालित कटौती सुविधा देने के लिए के वी एल फास्टैग लॉन्च किया है? तो नाम से ही क्लियर है, अगर ऑप्शन में अगर ट्राई रहता तो, तो ये कर्नाटका बैंक शुरू किया है के वी एल फास्टैग। फास्टैग क्या होता है आप लोग को मालूम ही होगा। नेशनल हाईवे पर जगह जगह पर रोड टैक्स लेने के लिए, टोल टैक्स लेने के लिए टोल वहाँ पे लगाया गया रहता है, बैरियर, वहाँ पे आपको जाके रुकना पड़ता है, फिर टोल टैक्स देना पड़ता है उतर कर, समय लगता है। उसी समय को और गति को, समय को कम करने के लिए, आपकी गति को समय बचाने के लिए सरकार द्वारा फास्टैग सुविधा लाया गया, जिसमें होता क्या है तो <clears throat> वाहन के जो अगला वो अगले पोर्शन है उस पर एक फास्टैग विंड स्क्रीन पर लगाया जाता है, जिस जो रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, जिसे आर एफ आई डी शॉर्ट में कहा जाता है, इसी आधार पर वो काम करता है। और उसको रिचार्ज वैसे कर-, करना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन करके वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करके आपको उसमें वैलेट की तरह पैसा डालना पड़ता है और वो आपके गाड़ी के फ्रंट पोर्शन पे चिपकाया गया रहता है। और जैसे ही आप टोल टैक्स जहाँ भी बैरियर लगा है वहाँ पहुँचेंगे, आपके वैलेट से, फास्टैग वैलेट से वो टैक्स, टोल टैक्स कट जाएगा और आपको बिना रुके टैक्स भी दे देंगे और चले भी जाएंगे। तो इस तरह से आपका समय, सबका समय बचेगा। बहुत सारी सु-, सुविधाएं हैं उस तरह की। तो यही शुरू किया है K V L FASTag Karnataka bank के द्वारा। कर्नाटका बैंक के बारे में देखते हैं।
स्थापना इसका 18 फरवरी 1924 में, हेडक्वार्टर मैंगलोर कर्नाटका में है और M D N C U Mahabaleshwar M S है। क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। आज 10 ही प्रश्न मुझे अच्छे लगे थे, बाकी तो प्रश्न बहुत थे लेकिन परीक्षा उपयोगी मुझे 10 ही प्रश्न लगे थे, इसलिए मैं 10 ही प्रश्न आज सेलेक्ट किया है। क्वेश्चन ऑफ द डे देखिए, हाल ही में किसे बी एस एफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? ये कल ही कराया गया है। आप लोग से उम्मीद है इसका जवाब आपको याद होगा, जरूर कमेंट में बताएं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.